नमस्कार दोस्तों, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का विषय रहेगा श्री रामचरितमानस की कुछ ऐसी चौपाइयाँ जिन्हें शनिवार को सुनने मात्र से आपके कार्यों में आ रही विघ्न बाधाएं सब दूर हो जाएंगी। दोस्तों, इन चौपाइयों को पूरी सुने और सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय श्री हनुमान लिखकर कमेंट करें। आपने हमारे चैनल अब तक Subscribe नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। दोस्तों, शनिवार का भी यदि कोई आप पर ग्रह है तो शनिवार को हनुमान जी की ये चौपाइयां सुनने से आपके शनि ग्रह के जो दोष हैं वो दूर हो जाएंगे। बोलो श्री राम भगवान की जय, पवन पुत्र हनुमान जी की जय। जामवंत के वचन सुहाए, सुनी हनुमंत हृदय अति भाए। तब लगी मोहि परिखेउ तुम भाई, सही दुख कंद मूल फल खाई। जामवान के सुंदर वचन सुनकर हनुमान जी के हृदय को बहुत ही भाई। हे भाई, तुम लोग दुख सहकर कंद मूल फल खाकर तब तक मेरी राह देखना। जब लगिया वहु सीता ही देखी, होई काज मोहि हर्ष विशेषी। यह कहिना सबन कहूँ माथा, चले हर्ष ही धरि रघुनाथा। जब तक मैं सीता जी को देखकर न आऊं, काम अवश्य होगा, क्योंकि मुझे बहुत ही हर्ष हो रहा है। यह कहकर और सबको मस्तक नवाकर तथा हृदय में श्री रघुनाथ जी को धारण कर कर हनुमान जी हर्षित होकर चले। सिंधु तीर एक भूधर सुंदर, कौतुक कूद चढ़े उता ऊपर। बार बार रघुबीर संभारे, तर के पवन तन बल भारी। समुद्र के तीर पर एक सुंदर पर्वत था। हनुमान जी खेल से ही कूदकर उसके ऊपर जा चढ़े और बार बार श्री रघुवीर का स्मरण करके अत्यंत बलवान हनुमान जी उस पर से बड़े वेग से उछले। जेहि गिर चरण देई हनुमंता, चले सोगा पाताल तुरंता। जिमि अमोघ रघुपति कर बाना, एही भांति चले हनुमाना। जिस पर्वत पर हनुमान जी पैर रख कर चले, वह तुरंत ही पाताल में धंस गया। जैसे श्री रघुनाथ जी का अमोघ बाण चलता है, उसी तरह हनुमान जी चले। जल निधि रघुपति दूत बिचारे, ते मेनाक होई श्रम हारे। समुद्र ने उन्हें श्री रघुनाथ जी का दूत समझकर मैनाक पर्वत से कहा कि हे मैनाक, तू इनकी थकावट दूर करने वाला हो, अर्थात अपने ऊपर इन्हें विश्राम दे। हनुमान ते ही परसा कर पुनि कीन परनाम, राम काज कीन्हे बिनु मोहि कहाँ विश्राम। हनुमान जी ने उसे हाथ से छू दिया, फिर प्रणाम करके कहा, भाई श्री रामचंद्र जी का काम किए बिना मुझे विश्राम कहाँ। जात पवन सुत देवन देखा, जाने कहूँ बल बुद्धि विशेषा। सुरसा नाम अहिन के माता, पठने आई केहि तेहि बाता।
देवताओं ने पवन पुत्र हनुमान जी को जाते हुए देखा। उनकी विशेष बल बुद्धि को जानने के लिए उन्होंने सुरसा नामक सर्पों की माता को भेजा। उसने आकर हनुमान जी से यह बात कही। आज सुरन मोहि दीन आहारा, सुनत वचन कह पवन कुमारा। राम काज करी फिर मैं आवो, सीता कई सुधि प्रभु सनावो। आज देवताओं ने मुझे भोजन दिया है। यह वचन सुनकर पवन कुमार हनुमान जी ने कहा, श्री राम जी का कार्य करके मैं लौट आऊं और सीता जी की खबर प्रभु को सुना दूं। तब तब बदन पैठा हूँ आई, सत्य कहूँ मोहि जान दे माई। कवने हूँ जतन देही नहीं जाना, ग्रस सीना मोहि काहे हनुमाना। तब मैं आकर तुम्हारे मुंह में घुस जाऊंगा। हे माता, मैं सत्य कहता हूँ, अभी मुझे जाने दे। जब किसी भी उपाय से उसने जाने नहीं दिया, तब हनुमान जी ने कहा, तो फिर मुझे खा ना ले। जो जन भरिते ही बदन पसारा, कपितनु कीन दुगुन विस्तारा। सो रह जो जन मुख ते ही ठयो, तुरत पवन सुत बत्तीस भयो। उसने योजन भर मुंह फैलाया। तब हनुमान जी ने अपने शरीर को उससे दूना बढ़ा लिया। उसने सोलह योजन का मुख किया। हनुमान जी तुरंत ही बत्तीस योजन के हो गए। जस जस सुर सा बदन बढ़ावा, तासु दून कपि रूप देखावा। सत जोजन ते आनन कीन्हा, अति लघु रूप पवन सुत लीन्हा। जैसे जैसे सुरसा मुख का विस्तार बढ़ाती थी, हनुमान जी उनका दूना रूप दिखलाते थे। उसने सौ योजन मुख किया, तब हनुमान जी ने बहुत ही छोटा रूप धारण कर लिया। बदन पैठ पुनि बाहिर आवा, मागा विदा ताही सिरु नावा। मोहि सुरन जेहि लागी पठावा, बुद्धि बल मरम तोर में पावा। और वे उसके मुख में घुसकर फिर बाहर निकल आए और उसे सिर नवाकर विदा मांगने लगे। मैंने तुम्हारे बुद्धि बल का भेद पा लिया, जिसके लिए देवताओं ने मुझे भेजा था। बोलो सियापति रामचंद्र भगवान की जय, संकट मोचन हनुमान जी की जय। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।